नमस्कार दोस्तों, Tech Support Pradeep YouTube channel में आप सबका स्वागत करते हैं। दोस्तों, अगर आप एक pf अकाउंट होल्डर्स हैं, आपका भी pf अकाउंट है, आपका भी pf का पैसा आपकी सैलरी से कटकर ईपीएफओ यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में जमा हो रहा है और कुछ ऐसी इमरजेंसी आ गई है कि यानी कि आपको कुछ पैसों की जरूरत पड़ गई है, तो आप एडवांस में जो है pf का पैसा कैसे निकाल सकते हैं। ईपीएफओ ने pf अकाउंट होल्डर्स को ये फैसिलिटी दे रखी है कि अगर उनको कुछ इमरजेंसी आ जाती है बीमारी के लिए या फिर घर बनाने के लिए या फिर घर की मरम्मत कराने के लिए कुछ उनको जो है पैसों की जरूरत पड़ जाती है, तो उनका जो pf का पैसा ईपीएफओ में जमा हो रहा है वहां से वो एडवांस में अपना pf का पैसा घर बैठे Online निकाल सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको पूरा Step by Step पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपना एडवांस में pf का पैसा घर बैठे Online निकाल सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने उससे पहले छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप भी pf अकाउंट होल्डर्स हैं, ईपीएफओ के मेंबर हैं, ईपीएस 95 पेंशनर्स हैं, इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें जो है मोटिवेट कर सकते हैं, हमें सपोर्ट कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के ठीक नीचे कुछ इस तरह से रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन मिलेगा, इसको दबा लीजिए। जब इसको दबाएंगे, प्रेस करेंगे तो इसके साथ साथ एक बेल आइकन भी आएगा, उसको प्रेस करके ऑल का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आपको जो इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो जो है लगातार मिलती रहेंगी। और हो सके वीडियो पसंद है तो आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना। तो चलिए बिना किसी देरी के अब आपको जो है पूरा Step by Step process आपको दिखाता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले ईपीएफओ का जो UAN मेंबर का जो पोर्टल है उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर लिया है, बाकी इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे उस लिंक पर प्रेस करेंगे यहाँ तक आप डायरेक्ट पहुंच जाएंगे। जैसे ही ये ओपन हो जाएगा यहाँ पर आपको 12 डिजिट का अपना UAN नंबर यानी कि Universal Account Number और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पे मेंशन करके यहाँ पे साइन इन कर लेना है। तो चलिए ये डिटेल मैं मेंशन करके साइन इन कर लेता हूँ। और जैसे ही आप साइन इन लॉगिन कर लेंगे, इस तरह से जो है पेज लॉगिन कर लेंगे तो इस तरह से पेज आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है Online सर्विसेज का ये जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर क्लेम form 31 19 10 C and 10 D का ये जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे इस तरह से जो है पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर, पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन करके वेरीफाई करना है। जो बैंक अकाउंट आपके UAN अकाउंट के साथ लिंक है वो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर मेंशन करना है। कैसे आप जान सकते हैं कि आपके UAN अकाउंट के साथ कौन सा बैंक अकाउंट लिंक है, तो यहाँ पे देखिए मैनेज का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करके केवाईसी का ऑप्शन है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे दिखा देगा, यहाँ पे जो बैंक अकाउंट आपका लिंक रहेगा यहाँ पे उसका बैंक अकाउंट नंबर दिखा देगा और यहाँ पर उसका आईएफएससी कोड भी दिखा देगा। ठीक है, तो इस तरह से पता कर सकते हो। अगर आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं है तो यहाँ पे ऐड केवाईसी और यहाँ पर टिक करके यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर और बैंक अकाउंट में आपका क्या नाम है वो यहाँ पे मेंशन करके और यहाँ पर आईएफएससी कोड नंबर मेंशन करके सेव कर देना है। उसके बाद आपकी रिक्वेस्ट आपकी कंपनी के पास जाएगी और जैसे आपकी कंपनी अप्रूव कर देगी यहाँ पर डिजिटली अप्रूव्ड केवाईसी में यहाँ पर आपकी केवाईसी दिखा देगा। तो इस तरह से आप जान सकते हो कि आपका कौन सा बैंक अकाउंट आपके UAN अकाउंट के साथ लिंक है। तो चलिए अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ कि इस तरह से आप जो है pf विड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पे होम पे मैं क्लिक कर देता हूँ। होम पे क्लिक करके जैसे ही आप लॉगिन कर लेंगे, साइन इन कर लेंगे, इस तरह से जो लॉगिन हो जाएगा, इस तरह से आपके सामने जो है इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। Claim form 31 19 ten C ten D ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो मैंने बताया, जो बैंक अकाउंट आपके UAN अकाउंट के साथ लिंक है वो बैंक अकाउंट का पूरा नंबर यहाँ पर आपको मेंशन करना है। और जब पूरा नंबर यहाँ पर मेंशन कर देंगे उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है और उसके बाद ये वेरीफाई करेगा। उसके बाद यहाँ पे आएगा I agree to the terms and condition, यहाँ पे आपको यस कर देना है। और, और जैसे ही आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा कि यही बैंक अकाउंट आपके UAN अकाउंट के साथ लिंक है, यहाँ पे देखिए इस तरह से ग्रीन ओके का आइकन आ जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसेस्ड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इस पर प्रेस करना है। ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। जैसे ये ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे तो इस तरह से आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे I want to apply for और यहाँ पे सेलेक्ट क्लेम ऑप्शन, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अभी देखिए तीन फॉर्म दिखा रहा है, only pension withdraw form ten C, PF advance form 31। तो अगर आप किसी भी कंपनी में काम नहीं कर रहे हैं, घर पर बैठे हैं या फिर नौकरी छोड़ दी आपने, दो महीने से ज़्यादा हो गया है, तो आप यहाँ पे ये फॉर्म 19 और ये जो है pension withdraw form ten C apply करके अपना पूरा का पूरा फुल एंड फाइनल PF के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए मैंने सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में मैंने लिंक दे दिया है। अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और आपको पैसों की ज़रूरत पड़ गई तो आपका जो PF का पैसा है उसमें एडवांस में आप निकाल सकते हैं। तो आपको यहाँ पे pf advance form 31 ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। और जैसे इस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे मैंने pf advance form 31 select कर लिया और उसके बाद यहाँ पे देखिए सेलेक्ट सर्विस, और यहाँ पे सेलेक्ट सर्विस में अगर आपकी एक से ज़्यादा PF मेंबर आईडी है वो यहाँ पे दिखा देगा। जिस भी PF मेंबर आईडी का आप एडवांस में PF का पैसा निकालना चाहते हैं वो मेंबर आईडी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। तो मैंने अभी जो है इसी कंपनी में काम किया है, तो एक ही कंपनी में किया है, तो यहाँ पे एक ही PF मेंबर आईडी यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे पारा सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए जिस उद्देश्य के लिए अग्रिम की आवश्यकता है, यानी कि किस चीज़ के लिए आपको एडवांस में पैसा चाहिए वो आपको बताना भी पड़ेगा ना ईपीएफओ को। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे पारा हैं, तो यहाँ पे इलनेस आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका पैसा जो है आप अच्छा खासा एडवांस में PF का पैसा निकाल सकते हैं। तो अभी जो ये कोरोना की महामारी चल रही है तो मैं अभी ये जो है आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक कोविड 19 ये वाला पारा सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे कह रहा है कि कितने पैसे आपको चाहिए एडवांस में। यहाँ पे देखिए आवश्यक अग्रिम की राशि, अमाउंट ऑफ एडवांस रिक्वायर्ड। तो यहाँ पर अगर आप अपने हिसाब से भरेंगे तो ऐसा नहीं है कि आप जो पैसा यहाँ पे भरेंगे वही पैसा आपको एडवांस में आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। ईपीएफओ देखेगा, वेरीफाई करेगा कि आप कितनी अमाउंट के लिए एलिजिबल हैं, कौन से पारा के तहत, ठीक है, और उसी हिसाब से ईपीएफओ कैलकुलेट करेगा और जो अमाउंट के लिए आप एलिजिबल रहेंगे एडवांस के लिए आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दी जाएगी। अब यहाँ पे देखिए ये जो मैंने पारा सेलेक्ट किया है आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक, यहाँ पे 75% जो है आपका एडवांस में PF का पैसा निकाल सकते हैं, और या फिर आपकी जो या फिर आपकी जो बेसिक और जो डीए है उसके 3 महीने की सैलरी जो भी आपकी कम होगी। तो यहाँ पर मेरा जो है, तो यहाँ पे मैंने जो है अमाउंट यहाँ पे भर दी है जो मेरे को अमाउंट यहाँ पे चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉय एड्रेस, आपका जो आधार कार्ड पे जो एड्रेस है वो यहाँ पर मेंशन करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं डिटेल मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना एड्रेस मेंशन कर दिया है, आपको भी अपना आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो यहाँ पर मेंशन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको upload scan copy of cheque passbook, आपका जो बैंक अकाउंट आपके UAN अकाउंट के साथ लिंक है उसकी, या फिर पासबुक आपको अपलोड करनी है, या फिर उसकी चेक आपको जो है अपलोड करना है, और वो जो है जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। उसका जो साइज है 100 के बी मिनिमम और 500 के बी जो है मैक्सिमम होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर एक छोटा सा बॉक्स है, I am apply for this claim using my Aadhaar credential, इस पर टिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे गेट आधार ओटीपी, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक ओटीपी जाएगा उस मोबाइल नंबर पर, और वो ओटीपी यहाँ पर मेंशन करके validate OTP and submit claim form इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास ओटीपी आ गया, और ये जो ओटीपी आता है वो 10 मिनट यानी कि 10 मिनट के लिए वैलिड रहता है। तो मेरे पास ओटीपी आया है 355378। अगर आपके आधार कार्ड के साथ कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपके पास ओटीपी नहीं आएगा और आप ऑनलाइन क्लेम नहीं कर सकते। तो अगर आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप लिंक करा लीजिए आधार सेंटर पे जाके। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी मेंशन कर दिया। अब यहाँ पे देखिए validate OTP and submit claim form, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे रिक्वेस्ट सबमिट हो रही है, कुछ सेकंड लगेगा और यहाँ पे दिखा देगा ओटीपी वेरीफाई और क्लेम सबमिट सक्सेसफुली। यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देख सकते हो OTP has been verified, e KYC updated and PF advance claim form submit successfully on unified portal, please click here to view PDF. और यहाँ पे क्लिक करके जो पीडीएफ जो रिक्वेस्ट आपकी जो जनरेट हुई है उसमें उसको आप जो है पीडीएफ में भी देख सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे दिखा दिया। यहाँ पे ये जो आपने चेक या पासबुक अपलोड करेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा कुछ इस तरह से। तो इस तरह से आप जो है Advance PF के लिए क्लेम कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ट्रैक क्लेम स्टेटस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिखा देगा tracking ID, form type, form 31 और कब सबमिट किया था यहाँ पे देख सकते हो। और अभी इसका जो है करंट स्टेटस वो है online claim submitted at portal. Google के सर्च बार में आपको टाइप करना है EPFO passbook claim status और जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे यहाँ पर इसकी जो है वेबसाइट आ जाएगी, यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट, इसको ओपन कर लेना है। बाकी मैं इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, उस लिंक पर जैसे आप प्रेस करेंगे डायरेक्ट यहाँ तक पहुंच जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है sign in EPF passbook and claim status. आप यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का Universal Account Number, पासवर्ड और ये पूछ रहा है यहाँ पे 35 प्लस 7 कितने होते हैं, यहाँ पे मेंशन करके लॉगिन कर लेना है। तो चलिए ये डिटेल मैं मेंशन कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर प्रेस करना है। जैसे जैसे आप प्रेस करेंगे इस तरह से जो है लॉगिन हो जाएगा और यहाँ पे सेलेक्ट मेंबर आईडी और यहाँ पे please select at least one member ID. यहाँ पर जितनी भी आपकी PF मेंबर आईडी रहेंगी वो यहाँ पे दिखा देगा, एक से ज़्यादा रहेंगी तो जितनी भी। और जिस PF मेंबर आईडी के लिए आपने जो है एडवांस में PF का पैसा निकाला है वो PF मेंबर आईडी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको व्यू क्लेम स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है, ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। जैसे ये ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे देखिए क्लेम स्टेटस डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी पूरी डिटेल आपकी।
और यहाँ पे दिखाएगा क्लेम आईडी, यहाँ पर आपकी जो भी क्लेम आईडी रहेगी वो यहाँ पे दिखा देगा। और यहाँ पे क्लेम रिसिप्ट डेट की कब जो है क्लेम आपने अप्लाई किया था, ईपीएफओ को जो है कब ये जो है क्लेम रिसीव हुआ था और कौन सा फॉर्म आपने जो है अप्लाई किया था, एडवांस के लिए किया था तो यहाँ पे form 31 दिखा देगा, फुल एंड फाइनल के लिए किया था तो फॉर्म 19, पेंशन के लिए किया था तो फॉर्म 10 सी दिखा देगा। और यहाँ पे पारा डिटेल्स, कौन से पारा के तहत आपने जो है एडवांस पैसा निकालने के लिए अप्लाई किया, तो यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे बता देगा, जैसे कि मैंने अप्लाई किया था आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक, ठीक है। और यहाँ पे Claim Status यहाँ पे आ रहा है अंडर प्रोसेस और remark your claim ID is under process. अब यहाँ पे देखिए अंडर प्रोसेस का मतलब ये है कि आपकी जो रिक्वेस्ट है ईपीएफओ के पास है। अब ईपीएफओ उसको एक दो दिन में जो है पूरी तरह से वेरीफाई करेगा कि आपकी जो केवाईसी है वो बिल्कुल सही है और आपने जो है बैंक की पासबुक या फिर चेकबुक जो अपलोड करी है वो बिल्कुल सही करी है, वो आपके PF UAN अकाउंट में जो आपने बैंक अकाउंट लिंक कर रखा है उसके साथ मैच करती या फिर नहीं करती। अगर सब कुछ आपका ठीक रहा तो ईपीएफओ जैसे ही उसको वेरीफाई कर देगा, उसके बाद यहाँ पे आपका स्टेटस आ जाएगा क्लेम सेटल्ड और आपका जो आपने अप्लाई किया था pf advance के लिए जो पैसा या फिर फुल एंड फाइनल pf के लिए वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप pf अकाउंट होल्डर्स हैं, आपका भी pf ईपीएफओ में जमा हो रहा है, आप भी अपने pf का पैसा एडवांस में निकालना चाहते हैं, यानी कि form 31 अप्लाई करके एडवांस में pf का पैसा निकालना चाहते हैं, तो इस तरह से आप घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जो मैंने प्रोसेस बताया, जो मैंने स्टेप आपको दिखाई, वो फॉलो करके आप किसी का भी, खुद का भी, अपने फ्रेंड फैमिली मेंबर में किसी का भी एडवांस में pf का पैसा निकाल सकते हैं। और अगर आपको पूरा pf का पैसा निकालना है, फुल एंड फाइनल pf का पैसा निकालना है, उसके लिए भी मैंने डेडिकेटेड सेपरेट वीडियो बना रखी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है और ऊपर आई बटन में भी लिंक दे दिया है। तो आशा करता हूँ ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर करी, आपको पसंद आई होगी। इसके बावजूद भी मन में कुछ डाउट्स रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। कोशिश करेंगे आपका जो भी क्वेश्चन रहेगा, जो भी कमेंट रहेगा, उसका रिप्लाई करने की। मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आगे भी हम इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो आपके लिए लगातार लेके आते रहते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करना।